कि नमश्कार स्टडी विद नवीन चौदरी के यूटूब चैनल में आप लोगा स्वागत है और मैं आपको करेंट अफेर्स की अगली वीडियो देने जा रहा हूं ठीक है सर तो आप इसे ध्यान से पढ़ें कॉपी पेपर पैन लेलें करेंट अफेर्स से लिखना बहुत ज आपको इससे मिल जाएगा और मैं कोशिश करमों के से इतना रोचक बनाओ इतना बैतरीन बनाओ कि आपको इसके लावब कुछ और पढ़ना ही ना पड़े फिलागत हूं आगे करेंट इसर शुरू करते हैं ठीक है ध्यान से सुनिए कॉपी पेपर पैन सब्सक्री लिख ल कि अपूरशन प्रहार ना इस वक्त हरेयां ने चलाया हुआ है और येना इसलिंए उप आप रहार चलाया है कि जितनी मिग्रक्स है इसे लोग आजकल बहुत ज्यादा मात्रा में ले रहे हैंण निशार कर रहे हैं निशाम होने कर लिक्सौनल ऑप नесп्याधर है यू है कि आए जिसका नाम है मिशन प्रहार ठीक है ना और यह ड्रक्स को इसलिए रोपना जा रहा है कि बिल्कुल 100 परसंट रोप जाया ता कि नशामुक्त हो सके हर्याना ठीक है उन्होंने बाविश्य में यही सोचा हुआ है अब डग स्मगलिंग कहां से होती है तो दो जगाएं जहांसे डग स्मगलिंग होती है एक को बोलते हैं गोल्डन ट्राइंगल एक को बोलते हैं गोल्डन प्रीसेंट अब आप पूछेंगे गोल्डन ट्राइंगल क्या है गोल्डन क्रीसेंट क्या है तो गोल्डन तो पाकिस्तान इरान अफगानिस्तान ये तीन कंट्रीज ऐसे हैं जहांसे ड्रक्स इसमगल होती है इंडिया के लिए प्लीज ड्रक्स एक बुरी यादत है इसे छोड़ दें या किसी परकार का नशा एक बुरी यादत नशा नहीं करना चाहिए ठीक है पिनाक में सैल सिस्ट भारत ने डवलब किया है यह सुदेशी मिसायल सिस्टम है और यह मिसायल 30 km तक सतह सतह पर मार करने में सक्षम है वैसे कहाई जारा कि मिसायल कहीं भी 30 km तक मार कर पाती है ठीक है तो आगे बताना चाहूँगा कि अगला पुस्चिन है कि रास्ट्रिय गणित दिवस तो रा इस लाइन का मतलब है बाकी मुवी का नाम है और वास्तर में जितना कुछ वो जानते थे इतना कुछ शायद कोई गणी तक के जान पाया हो बाकी इतनी कम उम्र में उन्होंने बहुत कुछ दिया भारत को चौकि उनकी मृत्यू करीब 32-35 वर्ष की उमर के बीच हो गई थी क्योंकि इंग्लेंड गए हुए थे लंदन में तो वहां पर महां का खाना उन्हें नहीं रास आया तो उनके पेट में परेशानी हुई जिसवेसे उस ताइम महार है उसके बाद वापस लोड़ आए भारत और यहां पर आकर भी उनकी मृत्यू हो गई करी 35 वर्ष की अवस्था ठीक है ना तो स्रीनिवास रामानुजन जी की याद में ये 12 दिसम्मर को राश्ट्री गण दिवस मनाया जाता है अगला क्वश्चन है चिल्लाई कला क्या है ठीक है तो चिल्लाई कला जो है वो एक कश्मीर में दो महीने बहुत कड़ाके की सर्द को चिल्लाई कला कहते हैं जैसे गुल मर्ग तो मर्ग का मतलब कश्मीर के अंदर वो जगाएं जहां पर घास के मैदान हो उन्हें मर्ग कहा जाता है ठीक है इस तरह चिल्लाई कला वो दो भाहिने का मौसम जब भौग दिख सर्दी पड़ती है ठीक है तो जितने भी मर्ग ह सब घास के मैदान है जहां पर कश्मीर कर जाती है अगला सवाल है कि किस राज्य ने स्कूलों को कैराम्त जाते हैं तो एक राज्याज्य है जिसने अपने स्कूलों को कटटरेश किया है वह अरनाचल प्रदेश है अरुनाचल प्रदेश ने अपने राज्यवना तीन कटेग्रीज में बाटा है हाड मेडियम और सॉफ्ट तो यह ना वहां की भाववाले के स्थिती वहां का इंफ्रास्ट्रक्चर बेसिक नीड्स और जितना मतलब जो भी आधार भूत आवशकता हैं उनके अनुसार उसन सर्वे किया तो पता लगा कि वहां पे जो टीचर नियुक्त किये गए थे वह कॉलिजने स्कूल नहीं जा रहे थे वह एक सेंट थे सबीके सबी जब उन से पूचा गया क्या बात है तो टीचर से बताया यहां कि हम पहुंचनी पा रहे हैं या कहीं कि भावले किस्तिती खर सब्सक्राव है कहीं पर अधरबुद सुईधाय नहीं है पैसलिटीज नहीं है तो यह सोचती है उन्होंने इसे तीन कटेगरी में माट दिया था आप उन्होंने एक सीचार की कि जो भी नए टीचर नियुक्त होंगे वह दो साल हार्ड कॉलिज में हार्ड स्कूल में सब्सक्राइब और बाकी का समय वह सॉफ्ट स्कूल में पढ़ा सकते हैं ठीक है न तो इस तरह से उन्होंने इसे बाढ़ रहे है तो अगला के नई कॉमन करंसी किसमें दी है तो यह वैस्ट अफ्रीकन कंट्रीज हैं जिन्होंने नई कॉमन करंसी दिया मतलब उन करीब साथ से आठ राज्य हैं जो इस तरह से हैं ऐसी आठ देश हैं अफ्रीका कांटिनेंट में जिन्होंने एक करंसी जारी किया जो उन्होंने सब में बराबर चलेगी इसका नाम है इको इससे पहले एक टाइप का फ्रैंक चलता था मां पर तो उन्हें यह लगता था कि वह प्रैंट कंट्री इस पे तो फ्रैंक नाम से इक मुद्रा चलिया थी बहुत पहले से तो इन्होंने उस मुद्रा का नाम करण बदल के एक नई मुद्रा चलाई है इक अगला सवाल है मिशन हंड़ेड परसंट किसने शुरू किया है और इसका मतलब यह है कि बेसिक स्कूल जिसने भी हैं उनमें सभी बच्चे पास वने चाहिए पढ़ने चाहिए हो बस इसलिए यह मिशन हंड़ेड परसंट है अगला आया कि मिलिटरी स्पेस फोर्स किस देश ने बनाई है तो देखिए पहली मिलिटरी स्पेस फोर्स बनाई जा चुकी है मतलब आकाश यह उनके पास पांच दस्ते और हैं ठीक है ना अलग अलग उसके जिसे चल्स है ना थल्स है ना वायूस है ना यह नहीं होगे एक उनके पास सील कमंडोज हैं है ना एक और अच्छटे नमर पर मिलिटरी एरफोर्स है तो यह इसलिए बनाई गई है कि आज की डेट में टेक्न है यह कुछ आज हैं उनका द्यान लगने के लिए यह मिलिटरी स्पेस फोर्स बनाई रही है क्योंकि 3-4 तरह स्टम लड़ाई कर पाते हैं अंडर वाटर के लिए सबमरीन हैं नेवी हैं हमारे पास पानी में लडने के लिए मिलिटरी है हमारे पास जल्बे लडने धर्वे के लिए इसका एक करण हो रहा है उसके बाद एक टार्गेट जो ने दिया गया है उस टार्गेट पे जाके वो गिरती है तो यह तरीका है अब यह क्या करेगी जब बलेस्टिक मिसाल छोड़ी जाएगी तो उपर जान दे कि वक्त जब वह वापस आ रहे हैं तो से रास्ते में नस्ट कर दिया जाएगा वह काम करेगी इस तरह से अपने देश के बचाव के लिए वैसा कर रहे हैं दूसरी बात अपने आपको बचाते हैं कोई घर नहीं रुकेगा काम बराबर चलता पीठराइन चाहिए तो पीचे नहीं खते डिए तो यह I Hoyer बॉर्ट के लिए अगे हाबर पोड मार्ण ढबनेत तीन देश हैं एक लगण तो नहीं रहा है इतना है कि भारत से जाने वाला सामान है इरान और अफगानिस्तान तक जा सकता है लेकिन पाकिस्तान में एससी किती है कि इसने रास्ता खोल दिया है ट्रेन लाइन चला दिये पर उसे बरोजा नहीं कर सकते हैं इसलिए उसलिए यह बहुत इंपोर्ट है कि इसलिए अग्र अगला स्वाल करनल चीवांगरीं चेन तो लगण बनाया गया है जो कि लदाख में बना रहा है और इसकी खास बात यह कि बारत का सबसे ऊचा विस्तरत इस्थाई पूर है सबसे ऊचा चोड़ा मतलब विष्टरग और इस्थाई मतलब पकापुल है इनका नाम है करनल चिवांगरिण चेन के नाम दिन का नाम रखा जिया करनल चिवांगरिण चेन गो लगता का शेर भी कहा जाता है और दूसरी खास बाते हैं दो बार वीर चक्र मिला है ठीक है तो यह है कर्णल रिवांग चिन चिवांग रिंचेन के बारेंबाद ठीक है और अगला सवाल है कि सर्चिकल स्ट्राइक दरसल इसमें के वर डेट पूछी जा सकती इसलिए थोड़ा सा पता रेना चाहिए कि सर्चिकल स्ट्राइक कब हुई थी तो 29 सितंबर को पहले सर्चिकल स्ट्राइक हुई थी तो पंदर्मा प्रवासी भारते दिवस दसल ऐसा है कि प्रवासी भारते दिवस के फिक्स डेट है जो कि है साथ से नौ जनवरी लेकिन इस बारी डेट बदल दी गई इसलिए कोस्चन इंपोर्टंट है किसी भी प्रवासी दिवस कब मनाया गयाका बनारस में और बनारस में क्यों मना गया क्यों को बचल रहा था और इसलिए श्क्ती डेट बदल के कर दी गई 21 सब तर अगला क्या है सुमन योजना किसे सर्मंग देता है तो वैसे तो योजना बहुत सारी चला रखिए हैं वारत सरकार ने पर यह विश्यश्य क्योंकि भारत देश में महिला शक्ति करण की बात हो रही है इसलिए इंपोर्टेंट है तो यह जचा बच्चा स्वास्थे के लिए चराए गई है सुमन योजना जिसमें की छे महिने तक जच्चा और बच्चा दोनों को आधार भूत सुविधाय मेडिकल की प्रवाइड दरानी होंगी अच्छा सीजाई जो है हमारे मतलब सीचीर जस्टिस ऑप इंडिया जो थे स्रजन गोगोई साव वो जाते जाते एक फैसला और करें जो बड़ा काम का था कि किसी इनसान ने एक डाली जो गई हाई कोट के एक दफ्तर में और हाई कोट के दफ्तर ने उसका जवाब देने से मना कर दिया उसके बाद वो गई लोगपाल में और लोगपाल से फिर वो चली गई सीधा सीजी आई मतलब सुप्री बी आठी आती है तो आपको उसका जवाब देना होगा तो सीजी आई साब सभी कोर्ट के ओफिसों को आठीय के अंतरगत भी दे गए यह उनका बड़ा आहन प्रेसला था अदला है कि यूनेस को ने ना 2019 में दो शेहरों को एक बरजा दिया है रचनात्मक शेहर का वैसे भा पॉटल डॉलर उनिसमें 66 शेहरों को दर्जा दिया है यूनेस को ने वैसे पर इसमें दो भारत के हैं जिसमें एक मुंबई और दूसरा है धराबाद है मुंबई तो फिल्म नगरी के लिए और हैधराबद पाक पाक मतलब खाना बनाना घोजन तो यह खाना बहुत को रचनात्मक शेहरों के लिए उनके अपने साथ पॉइंट है यसे पत्रकारिता है फिल्म डॉस्ट्री है संवीथ है शिल्पकला है और इसे मतलब टोटल कुल मिला के साथ पॉइंट से अगर इनमें से कोई भी एक पॉइंट आपका शेहर फोलो करता है और यूनेस को से स पर हार क्या है यह कैसे हुआ जब तक किसी को डिफाइन ना किया जाए उसे बताया ना जाए तैसे याद नहीं रहता क्योंकि किताबे बहुत बिलती हैं वाजा रहे हैं आप पहां से पढ़ सकते हैं जो मैंने बताई है आपको लेकिन एक तथ्थे जो उससे जुड़ा रह शुरू कर दिया इसलिए घर में रहिए जब तक हमारी सरकार यह तिकलेर ना कर दे कि अब हम सुरक्षित हैं तब तक आप घर में रहें घर से बहार ना निकलें क्योंकि एक मैसेज चल रहा है कि जब ठोकेगा इंडिया तब इधर पे रूबेगा इंडिया तो इसलिए विकास में योगदान थे हैं आप आगे बढ़ें यही शुक्त कामना के साथ धन्यवाद